नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने इस वीडियो में। और कल SSC CGL का फाइनल result जो है वो आया, तो I hope check कर लिए होंगे। लेकिन मुझे जैसा उम्मीद था, क्योंकि ntpc में जितना वैकेंसी था उससे थोड़ा अधिक ही cgl का वैकेंसी था। तो पर्सनली अगर मैं कहूँ तो मुझे ऐसा लगता था कि 50% कैंडिडेट ntpc वाले cgl की तरफ शिफ्ट हो जाएंगे, ठीक ना। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, कट ऑफ काफ़ी हाई चला गया। थोड़ा बहुत उसमें इम्पैक्ट पड़ेगा लेवल 2 और लेवल 3 वाले में, क्योंकि जितने लोगों को मैं जानता था, अच्छा मैं अपना भी साझा कर दूं, मेरा उसमें 284 था, पर मेरा उसमें नहीं हुआ क्योंकि मेरा कंप्यूटर में भी डिस्क्वालीफाई था, मतलब बहुत कम नंबर था, क्या ही बताना। लेकिन जो उसमें 27 से कम वाले कैंडिडेट थे, जिनका एज ग्रुप 27 से कम था, वो मेनली ntpc में लेवल 2 और लेवल 3 के कैंडिडेट थे, ठीक। तो उन लोगों में हमने देखा कि अधिक का result हुआ है, बहुतों का तो नहीं, पर मैं जितना को जानता हूँ उसमें 15-16 कैंडिडेट का हुआ है इसमें, तो ये एक ठीक ठाक ही रेशियो होता है। लेकिन जो 27 एज से अधिक वाले का ग्रुप है, जो कि आप ntpc में लेवल 5 और 6 में देखते हो, क्योंकि वो बहुत पुराना वैकेंसी था, 2019 का था, तो उस टाइम में जो फॉर्म भरे होंगे कम एज का भी उनका 3-4 साल बढ़ के वो हो गया होगा। मतलब लेवल 5 और लेवल 6 में ये चांस कम है कि लोग छोड़ के cgl में जाएंगे, क्योंकि बहुत कम लोग क्वालिफाई किए हैं उसमें। मतलब मैं जितना को जानता हूँ एक भी कैंडिडेट ऐसा नहीं है जो उस एज ग्रुप में आ रहा हो जो cgl में इनका result आया हो, ठीक है। तो ये थोड़ा दिक्कत है, हाँ। लेकिन जिनका लेवल 2 और लेवल 3 में कुछ कुछ नंबर से बच रहा है, मुझे ऐसा लगता है पर्सनली कि उन लोगों को थोड़ा बहुत मौका मिलेगा, क्योंकि अधिक नंबर जो कैंडिडेट है लेवल 2 लेवल 3 में वो लोग क्वालिफाई किए हैं, तो इसका असर यहाँ पे देखने को मिलेगा। और इसका कुछ कुछ इम्पैक्ट ग्रुप डी पे भी पड़ेगा, क्योंकि जब भी लेवल 2 लेवल 3 से खिसकेगा तो ग्रुप डी पे भी पड़ेगा। तो आप लोग अपना साझा ज़रूर कीजिएगा कि आपके किसी दोस्त का या आपका हुआ है या नहीं हुआ है cgl में। अगर हुआ है तो ntpc और ग्रुप डी में आपका क्या हाल था, ताकि एक थोड़ा पता चल सके, आइडिया लग सके कैसा क्या चल रहा है। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही। और जिनका नहीं हुआ, बहुत अधिक टेंशन नहीं लेना, टेंशन देखिए हो ही जाता है, पर उस लेके भी कोई फ़ायदा नहीं है, 2-3 दिन टेंशन होता ही है। फिर आपका जो ट्रैक है उस पर आ जाइए, क्योंकि चुनाव अब होने वाला है, तो जाहिर सी बात है वैकेंसी भी आएगा ही आएगा, अक्टूबर नवंबर तक वैकेंसी आएगा, तो लग जाइए अच्छे से। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।